तो दोस्तों ये मैं आपको बैक साइड से दिखा रहा हूँ, ये येड़ा का साइट है सेक्टर 18। ये एक मजार है जहाँ से मैं आपको ये दिखा रहा हूँ, आप Location मैप में भी देख पा रहे होंगे। तो ये रोड अभी सीधी नहीं बनी थी, इसके जस्ट में ये बाउंड्री बनी हुई है गौर की। वो सामने एक भट्टा आपको दिख रहा था, उसकी चिमनी। और ये जो आप बिल्डिंग्स देख रहे हैं सामने, ये आपका सिक्सटीन्थ पार्क व्यू कहलाती है, ठीक है। चलिए आपको इसके अंदर लेके चलता हूँ। ये मेन गेट है, आप मैप में देख पा रहे होंगे मैं कहाँ पे खड़ा हूँ। यहाँ पे सब चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं कि कहाँ पे जाना है। ये जो रोड है ये आपको पूरे मैप में दिख रही होगी, ये पूरे लेक के चारों तरफ को घूम रही है। इसके दोनों साइड में, रोड के दोनों साइड में कमर्शियल जो पॉइंट होंगे, इंस्टीट्यूशन वगैरह वो बनेंगे। यहाँ पर फिलहाल फिलहाल इन्होंने अपना जो है ऑफिस बनाया हुआ है, जहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट वगैरह या बात कर सकते हैं। मेंटेनेंस काफ़ी अच्छी इन्होंने की हुई है। अगर मैं इस प्लॉट की बात करूँ तो ये सेक्टर 19 में पड़ता है। अगर हिस्ट्री की बात करूँ तो ये पूरा इलाका पहले दनकौर में था, जो कि जेपी ग्रुप ने एक्वायर कर लिया था। यहाँ पे डेवलपमेंट के लिए सरकार ने उनको दिया था, लेकिन उसकी माली हालत के चलते हुए ये जो है गौर वालों ने जो है उनसे खरीद लिया था और यहाँ पर इन्होंने अपने अपना एक ड्रीम प्रोजेक्ट बनाने की कोशिश की। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे जो है ये फर्स्ट पार्क व्यू है। ये अभी जो है लॉन्च नहीं हुआ, यहाँ पर काम चल रहा है अभी। और इसके जस्ट मेरे राइट साइड में आप देखेंगे तो लेक आपको देखने को मिल जाती है और उसके साइड में आपको इंस्टीट्यूशन वगैरह कमर्शियल जो है property है वो है वहाँ पर। ये रोड सीधी आपको जो है पूरे इसमें जो गौर का जो प्रोजेक्ट है उसके अंदर घुमा देती है। ये इसका काफ़ी अच्छा अट्रैक्शन है। अगर मैं इसके की पॉइंट की बात करूँ तो वो खाली लेक है जिसकी वजह से लोग यहाँ पे आते हैं और इसकी ग्रीनरी इतनी तो नहीं है, लेकिन मेंटेन इन्होंने काफ़ी अच्छा किया हुआ है। काफ़ी चौड़ी रोड है, आप देख सकते हैं वो सामने लक्ष्मण झूला है। <laughs> लक्ष्मण झूला नहीं है, यही इसका अट्रैक्शन पॉइंट है। हम सबसे लास्ट में मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा कि क्यों इसकी इतनी खूबसूरती है, क्या इसमें किया हुआ है गौर वालों ने। अगर ये ना करते तो शायद यहाँ पर इतने प्लॉट ना बिकते। तो मैं आपको बता देता हूँ, ये जो है आ, नौ एकड़ में जो है पूरा बनाया हुआ है इसको, जो लेक है। ये देखिए, ये दूसरा आपका ये यहाँ पे प्लॉटिंग है, यहाँ पे ये विला है, लेक शोर व्यू इसको बोलते हैं। तो इनके जो है अलग अलग नाम दिए हुए हैं। ये फर्स्ट ए है एक्चुअली में पार्क व्यू, एक आता है फर्स्ट बी पार्क व्यू, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो 40 लाख से स्टार्ट हो जाते हैं। अगर मैं इसके एरिया की बात करूँ तो मोस्टली जो है एरिया इन्होंने 10-10 एकड़ में बनाए हुए हैं, जिसमें जो प्लॉटिंग एरिया किया हुआ है वो पैंसठ परसेंट पे है और जो ग्रीन एरिया है वो आपका सात परसेंट के आसपास देखने को मिल जाता है। इसमें आपको दो सौ अड़तालीस प्लॉट देखने को मिलेंगे, ठीक है। हम लोग इसमें बात करेंगे सिक्योरिटी की, तो यहाँ पर सिक्योरिटी के लिहाज से मेन रोड से जो सर्विस रोड आती है जो यमुना एक्सप्रेसवे से, वहाँ पर तीन गेट इसमें दिए हुए हैं, ठीक है। तो एक का नाम जो है कैपिटल हिल है, एक का यमुना द्वार है और सबसे लास्ट में जहाँ कृष्ण जी की मूर्ति लगी हुई है मैं वो भी दिखाऊंगा, वो संगम द्वार है। तो आप राइट साइड में मेरे देख सकते हैं यहाँ पर आ, जो लेक था और ये विला इन्होंने बनाए हुए हैं। तो ये सेकंड पार्क व्यू है, इसमें सबसे ज़्यादा मकान जो है बन चुके हैं। आप इसलिए कह सकते हो क्योंकि ये पहले लॉन्च कर दिया गया था फर्स्ट से, तो फर्स्ट जो है बाद में लॉन्च किया गया है। आप मैप में भी मैं आपको दिखाता जा रहा हूँ करंट का, जो गूगल व्यू से आप देख पा रहे होंगे और पिक्चराइजेशन के द्वारा भी, वीडियो के द्वारा भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये इनका एक सैंपल विला है, यहाँ पर शूटिंग चल रही थी उस दिन, उस दिन जो है आप देख पा रहे होंगे उनका क्रू वगैरह की जो गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। ये है वो सेकंड पार्क व्यू जहाँ पर काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट है। यहाँ पे आपको जो है 12 मीटर की 9 मीटर की रोड देखने को मिल जाती है। के बाहर में जो है 60 मीटर की रोड है जो यमुना एक्सप्रेसवे से लगती हुई है।
और यहाँ पर ये वाली आपको रोड देखने को मिल जाती है, काफ़ी अच्छी है। फुटपाथ वगैरह इतने नहीं है यहाँ पर, तो उससे थोड़ी सी आने वाले टाइम में दिक्कत हो, हो, हो सकती है। तो आइए चलते हैं, इसमें अंदर चल लेते हैं। अगर मैं प्लॉटिंग की बात करूँ तो यहाँ पे सारी सारी तरीके के टाइप के प्रोजेक्ट हैं, commercial हैं, इंस्टीट्यूशन हैं, अपार्टमेंट्स हैं, independent floor हैं और आपके विला हैं और आपका मैं जो सूट हैं जो कि वैसे होते हैं स्टूडियो, वो भी हैं यहाँ पर जो commercial में गिने जाते हैं। स्कूल है, नर्सिंग होम है, इंस्टीट्यूट हैं, मिल्क बूथ वगैरह भी हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिल जाती है। इसके अंदर जो commercial हब बना हुआ है जिसको ये जी वाई सी गैलेरिया कहते हैं, वहाँ पे भी काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट हो चुकी है। ये देखिए, वैसे तो यहाँ पर FAR जो है ढाई मंजिल बनाने की है, लेकिन ये लोग जो है तीन तीन मंजिल उन्होंने बना ली है, पता नहीं कैसे। यहाँ पे रोड आप देख सकते हैं, यहाँ पे कंक्रीट की जो है उसकी रोड नहीं है, आ, जो ब्लैक वाली होती है। यहाँ पर जो है ये इंटरलॉकिंग की रोड है, जिसकी वजह से थोड़ी सी दिक्कत मेरे को शूटिंग करने में आई है, थोड़ी वीडियो जो है शेकी है। ये पार्क है एक, यहाँ पे आपको अठहत्तर से दो सौ बासठ गज के जो है प्लॉट देखने को मिल जाते हैं। इसके बाहर जो मैंने आपको रोड दिखाई थी वो थर्टी मीटर की थी। पर आप जो है अगर इनसे बनवाना चाहते हैं तो आपको पच्चीस सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से चार्ज लेते हैं। आप खुद से भी बना सकते हैं, जो कि बारह सौ से अट्ठारह सौ स्क्वायर फीट का जो है चार्ज आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको ढाई पच्चीस परसेंट जो है स्पेस छोड़ना होता है फ्रंट और बैक में, जो कि येडा का है। और सारे ये जो है लीज होल्ड पे हैं, कोई भी जो है फ्री होल्ड property यहाँ पर नहीं है। अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो आपके पास में तकरीबन तकरीबन कम से कम पैंतीस लाख रुपया होना चाहिए और वो पैंतीस से लेकर के जो है सत्तर लाख रुपए तक चला जाएगा, क्योंकि ये अलग अलग प्रोजेक्ट के अलग अलग कॉस्ट है, ठीक है। अगर मैं आपको बात करूं commercial की तो वो पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये पर गज के हिसाब से आपको देखने को मिल जाता है। कनेक्टिविटी की बात की जाए तो देखिए परीख चौक से ये जो है इक्कीस किलोमीटर पड़ता है, जो कि आप तेईस मिनट में कवर कर सकते हैं। अगर मैं दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करूँ तो पैंसठ किलोमीटर पड़ता है, जो कि आपको दो घंटे लेगा पूरा आने में। यहाँ पे नोएडा इंटरनेशनल से इसकी दूरी 25 किलोमीटर पड़ेगी, जो कि आपको आधे घंटा लगेगा उसके लिए। मेट्रो की बात करूं तो देखिए नॉलेज पार्क टू जो है वो सबसे पास में पड़ता है, जो कि 22 किलोमीटर है। डीएनडी की बात करूं आपको तो वो चौवन किलोमीटर है यहाँ से और डेढ़ घंटा आपको इसमें आने में लगेगा। अगर मैं सेकंड पार्क व्यू की आपको बात करूं तो देखिए ये थोड़ी सी रोड कंजस्टेड है, यहाँ पर आपको नौ मीटर की रोड देखने को मिल जाती है। आने वाले टाइम में जब यहाँ पे सब प्लॉटिंग हो जाएगी तो पार्किंग की दिक्कत आ सकती है। और जिस तरह से ग्रीनरी हमारे को देखने को मिल जाती है जो ग्रेटर नोएडा के और दूसरे सेक्टर हैं, वैसी ग्रीनरी आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलती है। प्लॉट काफ़ी महंगे हैं, उसका कारण यही है कि इन्होंने ये थोड़े से मेंटेन करके बनाए हुए हैं और लेक की वजह से जो है यहाँ पर ज़्यादा लोगों ने जो है इन्वेस्टमेंट की हुई है। अगर देखें तो Yamuna expressway पास पड़ता है, ईस्टर्न पेरिफेरल पास पड़ता है, यहाँ से आपका जो है नाइट सफारी भी पास पड़ेगा। तो देखिए मैं आ गया हूँ अब तीस मीटर की रोड पे। ये थर्ड पार्क व्यू है यहाँ पर, जो कि खाली जगह पड़ी हुई है, अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं बना है। इसके सामने अगर मैं आपको बताऊँ तो मेरे राइट राइट हैंड साइड पे नर्सिंग होम वगैरह के लिए जो commercial जो मैंने बताई थी वो है, उसके जस्ट बराबर में आपको जो है वाटर फ्रंट विलास देखने को मिल जाते हैं। आप मेरे सामने जो है रनवे सूट की बिल्डिंग देख रहे हैं, ये अभी बनकर तैयार हो रही है। इसमें स्टूडियो अपार्टमेंट आपको मिल जाएंगे, सोलह लाख रुपये से स्टार्ट होते हैं। अगर मैं इसके एरिया की बात करूँ तो ये आपको छब्बीस पॉइंट नाइन फाइव यानी सत्ताईस स्क्वायर मीटर का एक आपको जो है अपार्टमेंट देखने को मिल जाता है। ये सामने आप जो है बिल्डिंग देख रहे हैं, सिक्सटीन पार्क व्यू है। इसके रनवे सूट के जस्ट बराबर में जो है जी वाई सी गलेरिया है। यहाँ पर दुकान अभी चालू है, सारी शॉप्स खुली हुई हैं, आप यहाँ पे शॉपिंग कर सकते हैं। का मैंने अभी तक यहाँ पर लोगों को रहते हुए तो नहीं देखा है इसमें, जहाँ तक मैंने इसको विजिट किया है, लेकिन यहाँ पर जो है फिर भी ख़रीदारी लोग कर रहे हैं और वो मुझे लगता है वही लोग होंगे जो यहाँ पर देखने आ रहे हैं। तो देखिए मैंने आपको बताया था ये थर्ड पार्क व्यू की Location अभी खाली पड़ी हुई है। उसके बाद में सामने आप देख रहे होंगे तो थोड़ा सा काम चल रहा है और वहाँ पे आपको जो है स्कूल देखने के लिए मिल जाता है। वो गौर इंटरनेशनल स्कूल है जहाँ पर ओपन है, वो बच्चों की पढ़ाई होती है अभी। ये आपको थर्ड पार्क व्यू की जो है जो खाली जगह पड़ी हुई है, इसके जस्ट पीछे में बिल्कुल जगह खाली बिल्कुल पड़ी हुई है। मुझे नहीं पता कि आप मैप में भी देख पा रहे हो कि वो क्यों है। ये देखिए, ये जो है गौर इंटरनेशनल स्कूल आ जाता है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो थर्टी मीटर के रोड के ऊपर आने वाले टाइम में कंजेशन बढ़ सकता है। हालांकि जिस तरीके से ये ढाई सौ एकड़ में जो ये जो बसाई गई है, उस तरीके से यहाँ पर पार्किंग वगैरह की कोई सुविधा का इंतजाम नहीं किया है और, और हो सकता है आने वाले टाइम में ये कहीं पे उसकी कटिंग करके बना दें। तो देखिए यहाँ पर ये जो बिल्डिंग आपको दिख रही है, इसमें आपको independent floor मिल जाते हैं। सामने आपको जो दिख रहा है ये है वो संगम द्वार, जहाँ पर जो है कृष्ण जी की मूर्ति लगाई हुई है। एक सौ अस्सी फीट की ये मूर्ति है। इसके जस्ट सामने में जो है जो बराबर में जो ज़मीन है वो सेवन्थ पार्क व्यू है, ठीक है, जो कि राधे कुंज भी कहला कहलाता है। ये यहाँ पे पैंतीस लाख से स्टार्ट हो जाते हैं। इसमें कोई भी पार्क नहीं है और एक ही गेट है इसके अंदर, लेकिन सबसे छोटे मतलब सबसे कम प्लॉट उसी के अंदर में है और ये जो है सर्विस रोड से लगता हुआ है। तो मेरे को यहाँ पे ज़्यादा अच्छा लगा। इसमें ज़्यादातर जो है एक सौ पाँच यार्ड के जो है प्लॉट हैं और बारह मीटर की सारी रोड इसको आप आपने देखने को मिल जाती है। यहाँ पर ये जो भी आप मेरे अभी देख रहे हो ये सब जो है प्लॉटिंग है, जिसमें आपको सेवन्थ पार्क व्यू कहलाता है पूरा, जिसमें आपको एरोविला हैं और आपके जो हैं स्पोर्ट्स विला आते हैं। तो ये इसको डेवलप किया जा रहा है अभी। मेरे जो लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख रहे हैं ये independent floor हैं, जिसकी अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे तेईस से टोटल यूनिट है इसकी, आप ब्लॉक कह सकते हो आप। और ये जो आपको टावर नज़र आ रहे हैं ये आपके सिक्सटीन्थ पार्क व्यू के टावर हैं। तो इसमें आपको जो है टोटल पंद्रह ब्लॉक आपको देखने को मिल जाते हैं, यानी पंद्रह बिल्डिंग आपको देखने को मिल जाती हैं। राइट साइड में जो है पहले राधे कुंज पड़ता है। ये देखिए सामने अब जो क्रिकेट ग्राउंड आ चुका है, ये राउंड है, पूरा गोल है। और इसके जब आप राउंड घूमते हो तो सामने आपको थर्टी सेकेंड पार्क व्यू और ये सिक्सटीन पार्क व्यू आपको देखने को मिल जाता है। अगर मैं इसके बराबर की बात करूँ, जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो आपको जो गेट दिखेगा वो आपका विक्टोरियन विला आ जाते हैं, जो कि आपको सिक्स पार्क व्यू भी कहलाता है। और इसको पूरी राउंड जब हम कर लेंगे तो उसके सामने आपको जो है थर्टी सेकेंड पार्क व्यू देखने को मिल जाता है। अगर बात की जाए विक्टोरियन विला की तो देखिए यहाँ पे एक करोड़ तक के विला आपको देखने को मिलेंगे। अगर मैं प्लॉट की बात करूँ तो वो आपको पैंतालीस लाख रुपए तक के हैं।
नौ से बारह मीटर की रोड है। पाँच बड़े इसमें पार्क आपको देखने को मिल जाते हैं, काफ़ी ग्रीन है। अट्ठारह मीटर की बाहर ये जो रोड है ये अट्ठारह मीटर की है। सौ से डेढ़ सौ गज के जो है इसमें प्लॉट आपको देखने को मिल जाते हैं। ये जो आप सामने देख रहे हैं ये थर्टी सेकेंड पार्क व्यू है। इसमें अगर मैं बात करूं आपको तो इसमें भी आपको जो है पैंतालीस से छियालीस लाख रुपए तक का आपको डालना पड़ेगा इन्वेस्टमेंट। अंडर कंस्ट्रक्शन है ये अभी। इसमें तीन बड़े पार्क हैं जैसे कि आप देख भी पा रहे होंगे, तो दो साइडों में है और एक छोटा सा गोल इसमें बीच में दिया हुआ है। सौ से ढाई सौ ढाई सौ गज के जो है इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं प्लॉट। अब हम चलते हैं अपने सेवन्थ पार्क व्यू की तरफ, जो कि स्पोर्ट्स विला है और राधे कुंज विला है। वहाँ की मैं आपको साइट दिखा देता हूँ कि किस तरीके की है, क्योंकि वहाँ पर अभी कुछ डेवलपमेंट नहीं हुआ है तो उसकी डेवलपमेंट में ये लोग लगे हुए हैं। आप देख भी पाएंगे वहाँ पर जो है प्लॉटिंग की जाएगी। अगर मैं बात करूँ, ये देखिए जो बिल्डिंग है सिक्सटीन पार्क व्यू की, तो इसमें आपको two B H K, three B H K और फोर बी एच के आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं इसके एरिया की बात करूं तो आपको हज़ार से सोलह सौ बीस स्क्वायर फीट का जो है मिल जाता है independent floor, और फोर बी एच के आपको उन्नीस सौ पचास स्क्वायर फीट के मिल जाते हैं। तो इनकी जो शुरुआती कीमत मैं आपको बताऊं तो तकरीबन सत्ताईस लाख रुपए से स्टार्ट होते हैं। ये जो अपार्टमेंट है यहाँ पर दो हज़ार फ्लैट हैं इसके अंदर में जो रेडी टू पोजीशन है, और आप जो है independent floor भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। Independent floor की हाइट ज़्यादा नहीं है उन बिल्डिंगों की। तो ये है आपका अट्रैक्शन पॉइंट यहाँ पर, जो कि है लेक, जो कि मैंने आपको बताई थी नौ एकड़ में बड़ी फुर्सत से डिज़ाइन की है, काफ़ी अच्छा किया हुआ है। देखिए बच्चों के खेलने के लिए कितना अच्छा पार्क यहाँ पे दिया हुआ है। और मैं आपको ऊपर भी लेके जाऊंगा, क्योंकि अगर हम ब्रिज के ऊपर नहीं गए तो फिर कहीं भी नहीं। यहाँ से काफ़ी अच्छा व्यू आपको देखने को मिल जाता है। लोग बाग यहाँ पे सैर करते हैं, वोटिंग की फैसिलिटी आपको देखने को मिल जाती है। और सबसे खूबसूरत चीज़ जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी वो आपको मिल जाएंगे यहाँ पे डक्स, वाइट एकदम, और उनकी जो तादाद है काफ़ी सही है यहाँ पर, और वो चलते रहते हैं यहाँ पर, जिससे कि उनका अपना घर हो यहाँ पर। तो ये चीज़ यहाँ पर देखने के लिए काफ़ी अच्छी लगती है लोगों को। आइए चलते हैं, हम ऊपर चल करके देख लेते हैं कि कैसा यहाँ से देखने को मिलता है। तो यहाँ से मैं आपको विला दिखाऊंगा सेकंड पार्क व्यू के, और आपको जो है मैंने सिक्सटीन पार्क व्यू की भी कुछ Location दिखाऊंगा, और सबसे लास्ट में दिखाऊंगा हमारे नेचुरल साथी परिंदे कहो, उनको कुछ भी कहो, जिनको देख करके मन लगता है कि हाँ यहीं पे रहिए। तो देखिए सामने आपको सिक्सटीन पार्क व्यू नज़र आ रहा है, और आपको जो है जो रनवे सूट्स हैं वो बिल्डिंग नज़र आई। तो ये है वो लेक जो कि चारों तरफ को फैली हुई है, आप जो है मैप में भी देख पा रहे होंगे। तो मेरे पास में यही इन्फॉर्मेशन थी। अगर आपके पास में इतना इन्वेस्टमेंट है तो आप कर सकते हैं। जहाँ तक बात है अपार्टमेंट लेने की या प्लॉट लेने की, तो मेरे हिसाब से आप जो है प्लॉट में इन्वेस्ट कीजिए और बाहर इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपको रहना है तब आप यहाँ पे कर सकते हैं, तो उसके लिए काफ़ी अच्छी जगह है।
और मेंटेन भी की हुई है, सबसे बड़ी बात यह है। लेकिन इसके लिए आपको खर्चा करना पड़ता है, मेंटेनेंस चार्ज आपको देने पड़ेंगे। ये आप देख पा रहे होंगे विलास हैं जो बनाए हुए हैं सेकंड पार्क व्यू में, और ये आपके फव्वारे लगे हुए हैं, काफ़ी अच्छा है। और ये आपकी जो है सिक्सटीन पार्क व्यू की बिल्डिंग, तो ये मैंने आपको दिखा दिया। अब आप चलते हैं अपने दोस्तों के पास में और यहाँ पे मैं आपसे लूँगा विदा। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो मेरे से आप पूछ सकते हैं, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा।